नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में इससे पहले करेंट अफेर्स के तीन वीडियो अप्लोड किये जा चुके हैं और उसके वाद मेरे पास बहुत सारे एस्प्रियंट्स की कौरीज आ रही थी कि 68 प्रिलिम्स जो की 12 फरवरी को होने वाला है उसके लिए कौन-कौन से टॉपिक्स और कौन-कौन से सेक्शन्स पे जाया ध्यान दिया जाए तो ये वीडियो मैंने उसी के लिए बनाया है इसमें मैं आपको बताऊंगा कि 68 प्रिलिम्स के लिए most important topics क्या क्या हैं ये मैंने इस वीडियो मैंने history इस्ट्री जोग्रफी इंडियन पॉलिटी इंडियन इकोनोमी और साइंस पांच सब्जेक्ट्स कवर किये हैं और इसमें मैं बताऊंगा कि इन पांच वो सब्जेक्ट्स में कौन-कौन से most important topics हैं अगर आप इतना topics भी कर लेंगे तो मेरे हिसाब से अराम से 45 टू 50 questions आपके तो solve होई जाएंगे plus आपका 30 current efforts होता है plus 10 maths होता है तो around 90 के around around questions solve हो जाएंगे बाकी तो काफी कुछ कुछ से solve हो जाता है तो चलिए शुरू करते हैं सबसुरे बात करते हैं history की अब यह आपको sources में देखा जाए तो लुसेंट्स जेनरल नॉलेज का history section और हिस्ट्री का घटना चक्र इसके अलावा और कुछ नहीं पढ़ना है जो भी आप पास सारी बुक्स है उसको अराम से साइड में रख दीजे बस इन दोनों बुक्स पर फोकस कीजिए अगर हम बात करें इंसेंट हिस्ट्री की दोस्त सबसे सबसे पहले important topic है इंडेस वैली सिवलेशन इसमें से काफी basic questions पूछे जाते हैं जो कि आप काफी आसानी से कर लेंगे दूसरे नंबर में बुधिजम एंड जैनिजम इसमें बुधिष्ट कॉंसिल और लाइफ ओफ लॉर्ड बुध और लाइफ ओफ लॉर्ड महावीड से काफी basic लेवल की question होते हैं और यह आपका घटना चक्र और लुसिंट जिनर नौले से कवर हो जाएगा एज ओप महाजन पद्स इसको 6th century BC का topic ही बोलते हैं इसमें मौरिया से पहले जो मगद इबायर था उससे mainly questions पूछे जाते हैं मौरिया इंपायर इसमें mainly focus असोग चंद्रगुपत वे होता है और इससे भी questions जो होते हैं काफी tough नहीं होते हैं गुपता प्यड़ी में भी वही है इसमें भी काफी काफी इगी सवाल पूछा जाते हैं फिर आगे south इंडिया में चोला चलुक्या एंड पल्लवा mainly इन सब के founder का ना मौपल जैसे फिर चोला डाश्टी में village पंचायत का system था उससे समद्न सवाल पूछे जाते हैं आगे बढ़ते हैं medieval इंडिया में किसें बस आपको तीन topic करने हैं और बाकी छोड़ देजिए ऐसे ही काफी boring होता है medieval इंडिया इसमें आप देल की सलतनत कर लीजिएगा उसमें भी mainly जो studio की team dances है slave dances खेल जी और तुगलक यह तिने पर जाया ध्यान दीजिएगा मुगल पेड़े में जाया ध्यान आपका अकबर सहाज जहां और जहांगेर पे होना चाहिए और बिजय नगर empire से काफी elementary questions पूछे जाते हैं modern India बहुत बहुत important side most important section of the exam होता है यह सबसे पहले इसमें सुवात करते है arrival of Europeans इसमें कौन सी European power कब इंडिया में आई और सबसे पहली factory कहां पे लगाई किस year में बस इतना जाना important होता है दूसरा governor generals और वाइसराइज यह पूरा लिस्ट जो आपका 1773 से सुरू होता है इसमें में लिए आपको 1910 तक के governor generals और वाइसराइज ने जो में में important work की है वो आपको याद रखने है इसके बाद कम ही पूछा जाता है इसमें जो में important नाम है Warren Hastings, Cornwallis, डलहोजी, बिलियम करजन इन सब नेम्स लॉर, डफरी, रिफपन इन सब नेम्स में थोड़ा ज्यादा ध्यान देना है constitutional developments इसमें जो भी act आया चाहे वो regulating act of 1793 था या फिर 1793 उसके बाद जो भी 813 में आया, 1853 में आया, 1858 में आया उसके बाद जो भी आया more limitar reforms, फिर act of 1919 इन सब acts की most important बाते ही याद रखनी है बहुत ज़रा deepness study नहीं करना है, बहुत confused हो जाएंगी नहीं तो फिर आप, फिर socio-release movements इसमें कौन सा movement किस ने शुरू किया, किस year में शुरू किया और क्या उनका main motive था, ये ज़्यादा ध्यान रखना है, प्लस उससे सम्मदिद कोई book या magazine हो, तो ज़्यादा ध्यान रखना है आगे, इसमें भी कौन सा movement किस ने शुरू किया, कब शुरू किया और क्या main motive था, यही तीन चीजे ध्यान में रखनी है 1857 रिवोल्ट इसमें तो mostly question हमेशा, बाववी कुवर्शीं से ही होता है, और हर सल साथ ये question बेपेसे के exam में होता है, तो इसमें ज़्यादा कुछ करने की जोतनी बढ़ेगी आपको Organizations before Congress, इसमें जो main important नाम है, Indian Association या फिर India League, जमिंदारी Association, British India Society या फिर जो इंडिया से बाहर भी बनागे थे कुछ Association वो समनाम आपको याद रखने है The Congress यह तो मैंने इसमें लिख दिया है, इसमें बस जैसे Congress का origin 1885 में, बसका Governor General कौन था, डफरी ने सका, Congress सेसंस बहुत important है, लेकिन फिर भी आपके इसको बहुत comprehensive way में पढ़ना है, और सारे सेसंस में तो नहीं, लेकिन बहुत सारे सेसंस में जो जो main main चीजे हुनी है, वो आ आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए, या आपको अस्पेक्टर में आफिक सोना ली, बन सलिया भी पूना दलाल दहिया की जो बुक है, तीनों में से किसी में, अपेंडिक्स में काफी अच्छे से मिल जाएगा, इसमें बहुत सारी चीजें कॉंग्रेस के सेसंस में भी कवर हो जाएगी, सो देसी मुव्मिन्ट, बेसिक चीजें कहां हुआ था, क्या में काफ था, अरिवास्नरी नेस्नलिजम, ये में लिए इंडिया में फेज, अनुसलन समीती से सुरू हुता, या फिर उसके बाद मित्र मेला हुआ था, या फिर जो पूने में गोली मारती गी सी, ये सब जो भ हुआ था, वह आपका अच्छे से कर लेना है, भगसी इंचन से खड़ा जाए, एच आरे, एच एस आरे, चिट्रों आर्मी रेड, काफ़री ट्रेन एक्शन, ये सब चीजें, गदर मूव्मेंट और हो में वह थी, संचेव में करना इसको, कहां सुरू हुआ था, कौन में लिडर थे, होमोल मूव्मेंट इंडिया में कौन दोह थे, दोनों में क्या में डिफिरिंस, दोनों कहां ऑपरेट होते थे, ये दोनों ये सब चीजें बस, arrival of गांधी जी अं चंपान सत्यागर्ण, चंपान सत्याया से में ली ग्वेस्जन तो यहें निकल के सामने आता है कि गांधी जी को बिहार आने के लिए किस ने परस्वेड किया था और राजकुमार सुकला यह वो कुछन बहुत बहुत पूछा जा चुका है यह सब जो भी मैं टॉपिक्स नाम आपको बता रहा हूँ इसा साय टॉपिक्स घटना चक्र सही मिली करने और सफले मेंट बस कर लिजेगा लुचिंट बाली किताब से इसमें फी नन कोपेशन मुवमेंट सीविल डिस ओवेडियंस मुवमेंट कुछ इंडिया मुवमेंट यह तीनों आपको बस जितना घटना चक्र में दिया हो बस उतना कर लिजेगा बहुत जादे इसमें अंदर डीब जाने के जोद नहीं है फी डिवलेप्मेंट्स आफ्टर नाइटीन फोट्टी इसके बाद बहुत सारा कुछ हुआ है वह सब अच्छे से कर लिजे घटना चक्र से ही एक चीज़़ मैं इसमें लिखना भूल गया हूं बूक्स एंड और्स यह भी निज पेपर किस ने सुरू किस ने लिखी कौन सा मैंगी किस ने सुरू किया इसका एक अपरिंडिक्स आप तो आपको वही अस्पेक्ट्र में सुन लिवर्स लिया support दलाल दहिय की भूक है वहां से कर लीज़ेगा इस में सहोतो Curtis इन इसमें समय सःक्षर क करेंगे बाक ग etwas करते है भूप सब्सक्राइब डाइन में में व्मिंट पर लीकaking प्रश्ची की बूक है उसमें आपको तो इनफ मेटेरियल मिल जाएगा वहां से कर लीजेगा। कॉंग्रेस सोसलिस्ट पार्टी या पता है कि जैप्रकास नरायन से संबंधित है। और इस पर बहुत जादा कोश्चन्स पूछा जाते हैं। और साथ हर साल होता ही है। इसमें जो जो कोश्चन घटना चक में दिया है बस उतना कर लीजेगा। आपका काम हो जाएगा। फॉर्मेशन बिहार एस्टेट इससे बारो कोश्चन पुझा जाता है कि एक बत तो 1912 बना था एक 1936 में बना था। किससे कवा लग हुआ था यह सब बातें क्यों बना था। काफी सौट में यह टॉपिक आप कर सकते हैं। तो हिस्टी में इतना था। में लिए हिस्ट्री और साइंस ही एक्चेंसिबली कवर करना होता है। बाकी तो कम ही टॉपिक करने है। जैसे कि देखते हैं जोग्रफी जोग्रफी यह सब जैसे मैं बार बोलता हूं कि जोग्रफी में कोष्ट वेरिफिट रेसियो काफी कम होता है। इसमें बहुत एफट मत लगाई है। कुछ न कुछ हमेशा छूटी जाएगा। इसमें सेंसर्स कर लीजएगा। इंडिया और विहार दोने कॉंटेक्स्ट में। सबसे बारा जैस सबसे जादा पॉपूलेशन बाजी सबसे जादा पॉपलेशन दिन्सिते बाला स्टेट सबसे कम यह सब सेक्स रेसी इन्डिया स्टेट फॉएस्लिपोर्ट 2021 यह सबसे लैटेस्ट यह है और यह पिछले साल मार्च में आया था लेकिन 67 फिरलिम्स में इसमें questions नहीं आये थे तो बहुत chances है कि मुझे लग रहा है कि 68 में questions रहेंगी ही रहेंगी इसलिए इसको भी इंडिया और विहार के context में काफी अच्छे से कर लिजेगा काफी अच्छे से की काफी डीप नहीं करना है में लिए सबसे जादा और सबसे कमगला डिस्टिक और स्टेट कर नाम ही याद रखना है वही पूछते हैं और exact percentage of forest in India and Bihar यहां पर फसल production की बात करते हैं यह भी वर्ल्ड के context में इंडिया और विहार वीहार में में और फसल उसकी बात और इंडिया में भी सेम सब चब्सक्राइब इस में पर्डॉक्समिंजर और इंडिया के इस काफी होता और रसी उगाज देए जिसमें वर्ल्ड और इंड्या के कंटेक्स्ट में सबसे ज्यादा किस कंट्टी हूं और सबसे जाधा व्हते में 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 इंपाटेट मिंदल्स फिसकलóc बिहार में इसमें गपवियों दिया क है कि पाफिन यां छार्ज Алеू शबहित दिक फिसकल और आफिक विहार स्पेчल बुक में मिल जायेगा विहार सब्सक्राइब बुक में आपको एक बात गधिद्धान रखना है कि विहार स्पेशल बुक में काफी टॉपिक दिया हुए होता और बहुत ज़्यादा जगाँ गजारा है ज़्यादा कि सब करना है लेकिन बस कुछ निकरना है बिहार का हिस्ट्री और विहार का जिग्राफी और important personalities यही तीनों टॉबरी करना है बिहार का डांस बिहार का festival बिहार का पॉलिटी बिहार का twist places यह सब बिल्कुल ignore कीज़ेगा complete wastage of time है अभी आपके पास और पंदरा दिन समय बचा उसमें आप इतना ही कर सकते हैं तो इतना ही कीजिए रिवर्स और बिहार यह इसमें मिली है कि कौन से रिवर किस डिस्ट्रिक में कहां पर किस से मिलती है खावी असाने हो जाएगा इंडियन पॉलिटी वही source घटना चकर रखना है सब्सक्राइब आशब आपकर रखने हैं और अपने गरें एक दो बार इटक्ष म कांद पर ऊटबगा हो गया या फिर इक दो बार भी इस बुक के इस बुक को पढ़ाऊ तो यह सब आटकिल्स आपको आठा, याद हो जाता है sections of the constitution कौन से section में किसकी बात की गई है sorry इसमें actually parts हुआ जए मैंने गरत लिए इसका right term parts of the constitution parts of the constitution है ठीक ना जो बारा part है उसकी बात की ज़िए कौन कौन से important amendments हैं 42 44, 61 या फिर जो हाल में जो पिछले कुछ साल हो जो 3-4 amendments में वह सब अच्छे से याद के लिए जएगा first amendment पता होना चाहिए यह सब चीजे गवर्नियर सिस्टम वही रिपब्लिक डिमक्रेसी यह सब और parliamentary democracies क्या होता है मुनार्क क्या होता है यह सब चीजे जो मुश्टलिया आपको पता होंगी fundamental rights में कुछ नहीं करना बस सारे articles पता हो चाहिए अच्छे से याद होंगी उसमें question बहुत पर आता है DPSP में सेम चीजे articles अच्छे से पता होना चाहिए council of ministers यह जो इसमें जो भी questions दिये हुए हैं घटना चाहिए बस उतना कर लिजेगा the president में भी जो भी सवाल दिये हैं घटना चक्र में उतना काफी है social of the constitution में किस-किस देश से इंडिया ने कौन-कौन सी चीजे लिए हैं वो करना है वही इसमें भी 18 countries की list बनती है parliament में घटना चक्र में I think 4 parts दिये गए हैं उतना नहीं करना उसमें साइद part 4 में बहुत सारे acts की बात की है जो 36 पीसिस में बहुता पूछा जाता है might we तो आपको नहीं करना है और बस part 1, 2, 3 घटना चक्र से कर सकते हैं उतना इनफ होगा parliamentary committee ये भी सबसे बड़ी committee कौन सी है कौन सी committee बस कौन सी committee में बस लोकसभा के member होते है और कुछ जो important committee है वो सब कर लेजेगा सारी committee नहीं करने हैं शुरू की 5-6 committees enough है या फिर 3-5 ये बहुत जो important है पंचाइती राज institutions और अरवन local bodies इसमें हर साल questions होते ही होते हैं कब कौन सी committee बनी किस committee ने क्या recommend किया 73th amendment क्या था 74th amendment क्या था किस committee ने 2-tier structure बताया किस committee ने 3-tier बताया ये सब बाते हैं जो कि कौन-कौन से राज में PRIs नहीं हैं ये सब चीजें कर लिजेगा हो जाएगा घटना चक्चस से यहाँ पर गरत लिखो यहाँ पर science section होना चाहिए science की बात करते हैं उसने पर source बिल्कुल यही दोनों source पर श्टी कराना है Lucent General Science वाले book बिल्कुल मत पढ़िये बहुत जागा बताया गया है कि General Science वाले book पढ़नी है और ये book तो अगर है तो या तो उसको pack कर जाए आफ्री किसी को दे दीजिए ये book बिल्कुल सही नहीं है BPC के लिए इसमें बहुत जादा information दी हुई है और इसको पढ़ेंगा तो बाकी चीज़े नहीं पढ़ पाएंगे और ultimately आपका selection नहीं होगा तो देखते हैं science में क्या को करना है measurements and units mainly SI unit जो 7 है वो देख लेना है जो 7 mainly 7 quantities है वो देख लेना है और बाकी जो many-many units है वो देख लेना है SI units है पिर optics में कौन से lierals का क्या ही होज है कौन से मेले लेका क्या ही होज है ये सब चीज़े किसमें image real किसमें image inverted बनता है यह सब चीजे और वह बोला फॉर्मूला बस पता होना चाहिए क्या पता कभी पुच एक्जाम में आज है काफी basic होगा और इससे question बन रहा है इतना ही heat and thermodynamics इसमें medium यह metals of transfer of heat और जो भी चीजे और इसमें काफी कि इच्छे सवाल दिये हुए हैं घटना चकन में उतना कर लिजेगा उसी से घुआ फिड़ागे सवार आ जाते हैं फिर से कि वेब मोसन यह भी बस घटना चक से कर लेना है पांच एक कुस्टन ट्रांसवर्स मोसन यह ट्रांसवर्स वेब क्या होती है longitudinal wave क्या होती है एंप्रिटिव फ्रिक्रेंसी यह सब चीजें इसमें भी सौंड भी इसमें दो तीन सवाल आ जाते हैं वह भी कर लिजिएगा इलेक्टिक करेंट इसमें इसमें मेली यूनिट ही पूछते हैं और जो भी कोच्चंग घटना चक दिया हुए वो तहना कर लिजिएगा साइंटिस्ट एंड इन्वेंसं यह तो रटने वाला है अगर हो पाया तो अच्छी बात है और नहीं हो पाय तो कोई बात निसको वापस की भी कर सकते हैं कि बहुत कुछ पढ़ने को आप साथ नहीं याद रहा है तो कोई बात नहीं और आगे बढ़ते हैं chemistry, chemistry में बहुत कुछ पढ़ने को है, atomic structure इसमें है, neutron की खोज किसने की, proton की खोज किसने की, electron की खोज किसने की, किसमें positive charge, किस के उपर negative charge, कौन निकुलेस्म होता है कौन बाहर मोग कर रहा था आइसोटोप्स क्या है और आइसोबार्स क्या है मतलब यह सब साइज ही आपको अडिमेटली घटना चेकर मिल जाएगा इस बुक से कर लेज़ेगा सब कुछ पता चल जाएगा इसमें पीएज वैली यह सब क्या किसका क्या होता है वाटर का पीएज क्या होता है बार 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 यह कोशन पुछा जाता है बेस का पीएज कितना से कितना तक होता है कुछ इंपॉर्टेंट साल्स के नाम कुछ इंपॉर्टेंट्स एस एसिड्स का यूज यह सब चीजें यह एक लिस्ट आपको लूशन के बुक में है उतना कर लिज़ेगा काम चल जाएगा मिनरल्स एंड ओर्स इसमें भी मेली ओर्स पर ध्यान देना और यह भी लूशन मेंग लिस्ट है और घटना चक्र से सप्लिमेंट कर लिज़ेगा आपका काम हो जाएगा फीज के रभी केमिकल चैंज इसमें तो बार बार कुछले कुछ सालों से सब्ली मेसन ही पूछ रहे थे माइट यह कुछ चेंग करें लेकिन छेज़ात क्वेस्टन्स दिये हैं घटना चक्र में उतना कर लेना बस हो जाएगा за इंफरा मतलब ज्यादा है देक cricket क्राइबा腳 कॉस्टन्स फूछे गाहिए इस टॉपक्स से पॉलिमर्स क्या यूज है त्याuration का यूज है पौली या आट क्या उसका बस देख लेना है वह से ज्यादा नहीं में इसमने क्या श्टक्टर यह सब देखने बैठ जाएगा बह इसमें भी दो त्रीन कोश्चन करना चक्र में उतना कर लीजेगा more than enough है food preservation इसमें एक दो chemicals करने में आपको याद रखनें एक दो compound के नाम आपको याद रखनें जो की यूज होता है food को प्रिजर्ब करने में soaps and detergent दोने basic difference क्या है और कौन सा शोप याद ड्रेजन कहां यूज होता यह सब दो तीन चीजे यह घटना चक में भी दिया और लुचन में भी इसमें दो तीन बाते लिखी में बहुत देख लिए ग्रीन होस गैसे यह पिछले कुछ सारव से बीपेसी इस पर लगतार सवाल पूछ रही है तो किस गैसा कितना इंमपेक्ट gathered है और यही पूछते हैं इन में से कौन सा गिणुर्स गैस है और कौन सा नहीं है तो कम से कम आपको कुछ नाम तो पता होने चाहिए कि जो कि गिंुर्स गैस है बात करते हैं biology की टेक्सोनोमी एक टॉपिक है इसमें बहुत जादा कोच्छन्स पूछेगे हैं लेकिन काफी डावर्स नेचर होता है इसे कोच्छन्स का तो यह घटना चक्छे जितना दिया हूँ उतना कर ली जाएगा अगर फिर से कोच्छन रीपीट हुआ तो अच्छी बात हो नहीं हो त है कभी-कभी जैसे सिफिट हर्ड में या उससे पहले साथ वार्षट में दो-तीन बिटामिन के नाम पूछ दिये गया थे और इसे एक-दो साल से नहीं आया तो इस पर चांस है कि मैट भी फिर से कोच्छन में अपियर हो कोच्छन पेपर में सेल बाइलोजिस में में ली प डिजेज यह घटना चक में बहुत लेंदी बहुत लेंदी टॉपिक उतना मत किज़ेगा बस आपके इसमें बैक्टेरियल डिजेज फंगल डिजेज वाइरल डिजेज यह जो इन सब कर्टेगरी मौट जो भी है सब में आप चार पांश नाम पता होने चाहिए उतना काफ तो क्यों से क्रीट करता है यह सब चीजे फोट्हेलमस क्या है यह एक्टुली है फोट्हेलमस दोबार एक्जाम में पूछा जा चुगा है लगता था थो इंपॉर्टन बन जाता है सिस्टम सव दवाडी सिस्टम की बात करते है इससे सवाल दाट है और फिर ब्लड की बात करते हैं १ो की ठाटैप क्या होता है कौन डोनेट कर सकता है Salut और्ब क्षैक्टर क्या है इस सब चीजे जैंब है प्ढ़र लिजे ऑर लासट महीं है फोट्यस और संथ essa यह सोड़ा टॉपी लेकिन पता नहीं कि इसे बेपे से बारव सवाल पूशती है तो फोटो सिद्धिति से संबंधित जितने वी क्वेस्चन्स आप घटना चक्ट में मिलेंगे सारा का सारा कर लिजेगा आपका हो जाएगा आगे बढ़ते हैं लास्ट इंडियन एकोनोमी पे इसमें लो होता है निसनल इंकम पूश देंगे और इंफ्लेशन क्या यह पूश देंगे सबसी जवाब को इन जनल पता होती है तो मैं साब से इंडियन एकोनोम में ज्यादा कुछ फोकस करने के जो होती है बस अब आपका पार जो भी लैटेस्ट बजेट और इकनॉमिक सर्वे है जो आपको सबसे छोटा सबसे सौटेस्ट समरी मिलें बस उससे इंपॉर्टेंट पॉइंट कर लिजेगा उससे अराम से दो तीन कोश्चन बन जाएंगा और इतनी ही सवाल आती ज्यादा आते भी नहीं है अब जोकि लास्ट यह का बजट और इकनॉमिक सर्वे निकले भी अल्मॉस्ट एक साल हो गया है तो माइट इस साल कम फोकस हो बठोन वच कुछ भी हो सकता है तो इतना कर लिजेगा तो यह था इंपॉर्टेंट लिस्ट अफ टॉपिक्स अगर आप इतना भी कर लेते हैं और मैं यह एजूम करके चल लाओं कि अगर अब यापस पंदर दि दिन तो हैं ही और इतना भी कर लेते हैं तो इसली आफ 50 क्वेस्टन तो आराम से सॉल्ब कर लेंगी और इतना टॉपिक में यह साब से 6-7 दिन में हो जाना चाहिए बागी आपके पास जो 8-9 दिन बचा है जो आप कुछ चीज़े पढ़नी है पढ़िए यहाँ हो जाएग दस मैट्स 90 कोश्चन तो ऐसी हाँ पर मतलब बस स्ट्रेटजी के साथ पढ़िए तो काफी आसानी सी एकजाम अभी भी निकल जाएगा कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ठीक है यह वीडियो यहीं पर खत्म करते हैं बाकि मैं कंटिनीव करूंगा करेंटर फेट्स की वीडियो बाकी कर्टर फेट्स के थीम है वो सारे वीडियो एकजाम के काफी पाले ही अप्लोड कर दी जाएंगे तो अगर यह वीडियो आपको हिलफुल लगा तो अपने दोस्तों को बीच में सेर कीजेगा ताकि उनको ही फाइदा हो थैंक यू